Hello friends, good morning all of you and welcome to the global world. Session को आज हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं मध्य प्रदेश की कृषि अर्थव्यवस्था यानी कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था के बारे में जो हम लोग देख रहे थे। आज उसके अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे कृषि में फसल के बारे में, राइट। फसलों से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं या जो जो भी मध्य प्रदेश में प्रमुख फसलें हैं, आयात निर्यात किया जाता है, उन सारी चीज़ों को आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सो जितने भी स्टूडेंट चैनल पर न्यू हैं, सब्सक्राइब द चैनल ताकि इसी तरीके से वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। और सारी डिटेल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रखी है, ऐप का लिंक, वेबसाइट का लिंक, वहाँ से भी आप विजिट कर सकते हैं। ओके, सबसे पहले मैप आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, है ना। ये मध्य प्रदेश का पूरा मैप है और इसी के बेसिस पर हम लोग सारी फसल के बारे में डिस्कस करने वाले कि कौन सी फसल का उत्पादन कहाँ पर अधिक होता है। ठीक है, तो मध्य प्रदेश की सबसे प्रमुख फसलों के अंदर यदि बात की जाए तो सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं गेहूं के बारे में। बोए गए क्षेत्र और उत्पादन की दृष्टि से गेहूं मध्य प्रदेश की अब तक सबसे प्रमुख रबी की फसल माना जाता है। हमने देखो कैटेगराइज कर रखा है कि रबी की फसल, खरीफ फसल, जायद क्या होती है। एक बार आप चाहें तो हम लोग रिवाइज कर सकते हैं। रबी की फसल में आपका गेहूँ आ जाता है, चना हो गया, मटर हो गया, सरसों हो गया, मसूर हो गया, ये सारी की सारी कौन सी रबी क्रॉप के अंदर आता है। ठीक है, तो ये बोल सकते हैं कि रबी की फसल है प्रमुख, है ना, मेन आती है। गेहूं राज्य की प्रमुख सिंचित फसल है। राज्य के कुल सिंचित क्षेत्र पर लगभग 50% भाग पर आपको क्या दिखाई देगा, गेहूं दिखाई देगा। ठीक है, अकेले 50% भाग जो है वो किसका उत्पादन करती है मध्य प्रदेश में, गेहूं का। मध्य प्रदेश में गेहूं जो है काली एवं जलोढ़ दोमट मिट्टी क्षेत्र में उगाया जाता है। अच्छा, गेहूं के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी क्या होगी, तो यहाँ से आपको आंसर मिल जाएगा काली व जलोढ़ दोमट मिट्टी। ठीक है, सबसे अधिक गेहूं संकेंद्रण मध्य नर्मदा घाटी क्षेत्र तथा पूर्वी मालवा क्षेत्र में पाया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है गेहूं? मध्य नर्मदा घाटी क्षेत्र और पूर्वी मालवा क्षेत्र में आपको इसका उत्पादन सबसे अधिक देखने को मिल सकता है। फिफ्थ नंबर का पॉइंट है जैविक गेहूं। जैविक गेहूं जहाँ पर कोई भी फर्टिलाइजर्स वगैरह का प्रयोग नहीं किया जाएगा, है ना, उर्वरक वगैरह का प्रयोग नहीं किया जाएगा, बिल्कुल जैविक तरीके से खेती की जाएगी। तो जैविक गेहूं का उत्पादन होता है विदिशा, सीहोर, सागर, उज्जैन। ठीक है, ये यहाँ पर जो है स्पेसिफिकली जैविक गेहूं की खेती करी जाती है। प्रमुख गेहूं उत्पादक क्षेत्र कौन कौन से हैं? इसमें मालवा के जिले से यदि बात करें तो उज्जैन, देवास, धार, रतलाम, गुना, जबलपुर, सागर, विदिशा, रीवा, सतना, कटनी। ठीक है, ये सारे के सारे प्रमुखता से क्या करते हैं, गेहूं का उत्पादन करते हैं। ठीक है, जिलों की बात यहाँ पर करी गई है, इसमें उज्जैन, देवास, धार, रतलाम, गुना, जबलपुर, सागर, विदिशा, रीवा, सतना और कटनी है। ठीक है, ये गेहूं से रिलेटेड प्रमुख बातें यहाँ पर हो गई। एक बार और आप ध्यान से देख लीजिए, गेहूं रबी क्रॉप के अंदर आता है, प्रमुख सिंचित फसल है, पचास परसेंट पर उत्पादन होता है। मिट्टी काली व जलोढ़ दोमट मिट्टी में इसको उगाया जाता है। सबसे ज़्यादा संकेंद्रण जो देखा जाए नर्मदा घाटी क्षेत्र और पूर्वी मालवा क्षेत्र में। जैविक गेहूं की खेती कहाँ पर की जाती है? विदिशा, सीहोर, सागर, उज्जैन में। और प्रमुख उत्पादक क्षेत्र में आपके ये सारे उत्पादक क्षेत्र आ जाएंगे। ठीक है, तो पहला वाला पॉइंट आपका गेहूं का क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट की यहाँ पर बात कर लेते हैं। नेक्स्ट में आपका आ जाता है चावल। जब तक छत्तीसगढ़ का विभाजन नहीं हुआ था उससे पहले मध्य प्रदेश में सबसे अधिक मात्रा में चावल होता था। छत्तीसगढ़ के विभाजन के बाद जब मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों अलग हो गए, छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग हो गया, तो छत्तीसगढ़ के विभाजन के बाद मध्य प्रदेश में चावल का क्षेत्र जो क्षेत्र छादन है, मतलब जितना भी उत्पादन होता था वो काफ़ी कम यहाँ पर हो गया है, क्षेत्र काफ़ी कम हो गया है। ये किस प्रकार के क्रॉप के अंदर आता है? ये आता है खरीफ क्रॉप के अंदर, ठीक है। चावल हो गया, सोयाबीन, कपास, मूंगफली, है ना, तिल, तुअर, ये सारे के सारे किसके अंदर आते हैं? ज्वार, मक्का, ये सारे के सारे हमारे खरीफ क्रॉप के अंदर आते हैं, खरीफ फसल के अंदर आते हैं। प्रदेश में कहाँ कहाँ पर उगाया जाता है? बालाघाट, सिवनी, मंडला, सीधी, शहडोल, छिंदवाड़ा, बैतूल, रीवा, सतना और भिंड में उगाया जाता है, ठीक है। कुछ क्षेत्र के नाम आपको ध्यान रखने होंगे। यदि आपके पास मैप है और अभी आप मैप खोलकर बैठे हैं तो ज़रूर से मैप पर चिन्हित कर लीजिएगा, इनको ऐसे मेंशन कर दीजिएगा कि कौन सी फसल कहाँ पर उगाई जाती है, ठीक है। इस तरीके से आप मेंशन करिएगा। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आपके पास मैप है, वैसे अलग अलग तरीके के मैप मिलते हैं, है ना, नदियों का अलग से मध्य प्रदेश का मैप मिल जाएगा, इसी तरीके से फसल का भी मिल जाएगा, और आप खुद से करना चाहें तो अलग अलग कलर से वहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग आ चुके थे प्रदेश में कहाँ कहाँ पर उगाया जाता है। और जैविक चावल बिना किसी उर्वरक, खाद उर्वरक के रायसेन, भोपाल, जबलपुर, मंडला, बालाघाट जिलों में उगाया जाता है, ठीक है। बस ये नाम ही मेन है। बालाघाट में प्रमुखता से क्या उगाया जाता है, बस ये ऐसे ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बनने वाले हैं। नेक्स्ट मक्का की बात कर ले, गेहूं की बात हो गई, है ना, चावल की बात हो गई। अब मक्का, मक्का कौन सी फसल के अंदर आता है? खरीफ क्रॉप के अंदर आता है। तीसरी प्रमुख फसल है मध्य प्रदेश की। उत्तर पश्चिम में मध्य प्रदेश में आप यहाँ पर देख सकते हैं, यदि आपके मैप बिल्कुल दिमाग में बैठा हुआ है तो आप इस तरीके से देख सकते हैं। उत्तर पश्चिम में मध्य प्रदेश में झाबुआ, छिंदवाड़ा, धार, रतलाम, मंदसौर, शाजापुर, रायगढ़ जिलों में मुख्य रूप से इसका उत्पादन किया जाता है। मक्का कम उपजाऊ तथा उबड़ खाबड़ भूमि में पैदा होता है, ठीक है। इसको इतना ज़्यादा उपजाऊ भूमि की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। तो ये मक्का की बात हो गई। आगे ज्वार की बात कर लेते हैं। चौथी प्रमुख फसल, हम लोग लाइन से चल रहे हैं। गेहूं प्रमुख है, सेकंड आपका चावल है, थर्ड आपका मक्का हो गया, फोर्थ आपका ज्वार हो गया, ठीक है। सेकंड, थर्ड, फोर्थ कंटिन्यूस आपकी खरीफ क्रॉप की बात हो रही है। ज्वार उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में द्वितीय स्थान है। इसके प्रमुख क्षेत्र मंदसौर, रतलाम, इंदौर, उज्जैन, राजगढ़, शाजापुर, देवास, खंडवा, गुना, विदिशा, शिवपुरी और मुरैना, ग्वालियर और भिंड है, ठीक है। यहाँ पर सबसे अधिकतिया में ज्वार का उत्पादन होता है। नेक्स्ट बाजरा की बात कर लेते हैं। खरीफ की फसल मध्य प्रदेश में लगभग दो लाख हेक्टेयर में बोई जाती है, इतने एरिया में इसको बोया जाता है। इसके उत्पादन जो है श्योपुर, मुरैना, भिंड और ग्वालियर में होता है। कहाँ कहाँ पर होता है? श्योपुर, मुरैना, भिंड और ग्वालियर में। वन सेकेंड, ओके, चलिए दलहन की बात कर लेते हैं, दलहनी फसलों की बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश का दलहन उत्पादन में पहला स्थान है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। दलहन में जो है मतलब दालें मध्य प्रदेश में सबसे अधिकता से होती है, ठीक है। 1998 में राष्ट्रीय दलहन विकास योजना प्रारंभ की गई थी ताकि क्या करे जाए, दलहन का उत्पादन अधिक से अधिक हो सके, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, चना की बात कर लेते हैं। सर्वाधिक महत्वपूर्ण दलहन फसल के अंदर आता है, ठीक है। होशंगाबाद, नरसिंहपुर, गुना, विदिशा, उज्जैन, मंदसौर, धार, भिंड, मुरैना, शिवपुरी, रीवा आदि में जो है चना बहुत अधिकता से होता है। अच्छा एक चीज़ और, आप क्या करिएगा, हर एक चीज़ को जो है यहाँ पर जिले वाइज पढ़िएगा। जैसे कि शिवपुरी में सबसे अधिकता से क्या होता है, शिवपुरी की क्या खासियत है, है ना, मंदसौर की क्या खासियत है, क्या क्या मंदिर है, क्या क्या प्रसिद्ध प्लेसेस हैं, फसल कौन सी अधिकता से होती है, तो ये चीज़ें और आपके क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे भी पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए और ये वाली चीज़ें भी पढ़ते रहिए, ताकि जब दो चीज़ें एक साथ पढ़ोगे ना तो बहुत सारी चीज़ें आपको याद रहेगी। अच्छा उस क्लास में ऐसा पढ़ा था, अच्छा उस बुक में भी तो यही चीज़ पढ़ी थी, तो ऐसे करके मिक्स करके पढ़ोगे, एक चीज़ को दूसरी चीज़ से कनेक्ट करके पढ़ोगे तो बहुत बेनिफिट मिलेगा। अरहर की बात कर लेते हैं। कपास और ज्वार के साथ बोई जाने वाली अरहर यानी तुअर की दाल का दालों में दूसरा स्थान है। खरीफ क्रॉप के अंदर आ जाता है। प्रमुख जिले बैतूल, छिंदवाड़ा, ठीक है, जबलपुर, नरसिंहपुर, भिंड, मुरैना, ग्वालियर, इंदौर, देवास, रीवा, सतना, शहडोल आदि हैं, ठीक है। ये जो है जैविक अरहर जो है, जैविक अरहर दाल होशंगाबाद, नरसिंहपुर में उगाई जाती है। ओके, तो ये अरहर से रिलेटेड बात हो गई। कपास और ज्वार के साथ बोई जाने वाली फसल है, खरीफ क्रॉप के अंदर आता है। बैतूल, छिंदवाड़ा, जबलपुर, नरसिंहपुर, भिंड, मुरैना, ग्वालियर, इंदौर, देवास और रीवा, सतना, शहडोल में बोया जाता है। जैविक वाली जो बात करें, होशंगाबाद और नरसिंहपुर में इसको उगाया जाता है। किसको? अरहर को। चलिए आगे बात कर लेते हैं, तिलहन की बात कर लेते हैं। देखो दलहनी दाल फसलें होती है, तिलहनी जिससे हम तेल निकाल सकते हैं। तिलहन उत्पादन में मध्य प्रदेश का द्वितीय स्थान है, है ना। ज्वार आपने देखा था ज्वार में द्वितीय और तिलहन में भी द्वितीय है। तिलहन फसलों में प्रथम सोयाबीन तथा द्वितीय कौन सी आ जाएगी, राई सरसों आ जाएगी, ठीक है। तो आप ये तिलहन के बारे में बस थोड़ी सी चीज़ ध्यान रख सकते हैं। सोयाबीन राज्य में सर्वाधिक बोया जाने वाले फसल है, सोया स्टेट भी बोला जाता है। सर्वप्रमुख तिलहनी फसल है जो मध्य प्रदेश में समस्त पश्चिमी जिलों में मुख्यतः, है ना, पश्चिमी जितने भी जिले हैं इस एरिया में, मंदसौर, नीमच आप सारा ले लो, उज्जैन ले लो, है ना, इंदौर ले लो, यहाँ पर अधिकता से उगाया जाता है, है ना। और उसके बाद बात करें दक्षिणी मध्य प्रदेश में बोई जाती है, हल्की मतलब कम कम बोई जाती है, पर पूरा मध्य प्रदेश अपना सोया स्टेट आता है। मध्य प्रदेश को सोया राज्य का दर्जा प्राप्त है, ठीक है। उसके बाद यदि हम लोग बात करें राई सरसों की, प्रदेश के मुरैना, श्योपुर, भिंड जिलों में राई सरसों का मुख्य उत्पादन होता है। मध्य भारत का पठार जो है सरसों की हांडी यहाँ पर कहलाता है। मध्य भारत के पठार को क्या बोला जाता है? सरसों की हांडी, है ना, सरसों दा साग वाली सरसों की हांडी, ध्यान रख लीजिएगा। ओके, चलिए आगे बात कर लेते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की हम लोग बात कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपके पास अलसी, रबी क्रॉप के अंदर आता है और रीवा में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। इसमें एक नाम ही आपको आसानी से याद हो जाएगा, अलसी रीवा। तिल की बात करें, रबी और खरीफ दोनों में इसको कंसीडर किया जाता है। बुंदेलखंड, बघेलखंड के साथ जबलपुर, होशंगाबाद, रायसेन, शिवपुरी, सागर, दमोह, निमाड़, सिवनी आदि में तिल का उत्पादन किया जाता है। जौ की बात करें, प्रदेश में एक लाख हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में जौ बोया जाता है। सर्वाधिक जौ जो है गुना में बोया जाता है, ठीक है, तो ये एक नाम है सर्वाधिक जौ गुना, है ना। और अन्य क्षेत्र अशोकनगर और विदिशा आदि में भी जौ का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। अलसी का क्या ध्यान रखना है, अलसी रीवा में, ठीक है, रीवा रबी क्रॉप। तिल जो हम लोग बोल सकते हैं बुंदेलखंड, बघेलखंड, जयपुर, जबलपुर, है ना, जबलपुर, होशंगाबाद, रायसेन, शिवपुरी, सागर, दमोह आदि में, निमाड़, सिवनी में। और जो की बात करें तो जो कहाँ पर, गुना में, गुना जो या जो गुना, जैसे आप याद करना चाहें। एक लाख हेक्टेयर से अधिक क्षेत्र में इसका उत्पादन किया जाता है और अन्य क्षेत्र की बात करें तो अशोकनगर और विदिशा में भी इसका उत्पादन किया जाता है, ठीक है। चलिए वाणिज्यिक फसलें आने से पहले जो अभी तक अपन ने पढ़ा है इसको शॉर्ट में फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं। कहाँ से शुरुआत करी थी? गेहूं से हम लोगों ने शुरुआत करी थी, याद आ रहा है आपको? गेहूं से शुरुआत करी थी। प्रमुख फसल है, पचास प्रतिशत गेहूं की फसल होती है पूरे मध्य प्रदेश में, पचास पॉइंट तीन परसेंट देखा था, ठीक है। मिट्टी कौन सी उपयुक्त है गेहूँ के लिए? तो काली और जलोढ़ मिट्टी जो होती है, जलोढ़ दोमट मिट्टी, वो सबसे ज़्यादा उपयुक्त होती है। उत्पादन कहाँ पर होता है? नर्मदा घाटी क्षेत्र में और पूर्वी मालवा क्षेत्र में सबसे अधिक उत्पादन होता है। नॉर्मली बात करें, जैविक गेहूं की बात करें तो विदिशा, सीहोर, सागर, उज्जैन में उगाया जाता है इसको, ठीक है। और ऐसे तो रतलाम, गुना, देवास, उज्जैन, जबलपुर, सागर, विदिशा, कटनी, इन सभी जगह गेहूं का उत्पादन बहुत अधिकता से होता है, ठीक है। चावल छत्तीसगढ़ के विभाजन के बाद इसका क्षेत्र और उत्पादन काफ़ी कम हो गया है, ठीक है। खरीफ क्रॉप के अंदर आता है गेहूं, रबी क्रॉप के अंदर आता है, है ना। और कहाँ कहाँ पर उगाया जाता है चावल को? बालाघाट, सिवनी, शहडोल, इन सभी जगह उगाया जाता है, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। कोई भी चीज़ भूलना नहीं है, हर एक चीज़ को अच्छे से ध्यान रखिएगा। और जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है अलसी आपको लिखा हुआ है, ठीक है। अलसी का क्या बताया था? अलसी रबी क्रॉप है, ठीक है। और कहाँ पर? रीवा में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। तिल की बात करें, बुंदेलखंड, बघेलखंड, जबलपुर, होशंगाबाद, रायसेन, इन सभी जगह। जो की बात करें तो जो सबसे अधिक कहाँ पर होता है? गुना के अंदर होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ओके। चलिए आगे बात कर लेते हैं कुछ और वाणिज्यिक फसलों की बात हम लोग कर लेते हैं। मध्य प्रदेश की वाणिज्यिक फसलों में कौन-कौन सी फसल आती है? प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल कपास और गन्ना है। कपास सर्वाधिक बोल सकते हैं सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारे लिए रहेगी, जो निमाड़ में सर्वाधिक होती है। इसके अलावा मालवा में भी कपास का उत्पादन होता है। गन्ना दूसरी नकदी फसल के अंदर आता है, जो कहाँ पर अधिकता से होता है? मालवा में अधिकता से होता है। मूंगफली भी राज्य की एक नकदी फसल के अंदर कंसीडर इसको किया जाता है, ठीक है। आगे बात करेंगे गन्ना की बात कर लेते हैं। प्रदेश में गन्ना मुख्य रूप से नरसिंहपुर जिले में पैदा होता है। ऐसे गन्ना उत्पादक में सर्वप्रथम राज्य की बात करें पूरे इंडिया में तो अपना यूपी आता है, ठीक है। मूंगफली की बात करें, मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन मध्य प्रदेश में स्पेसिफिकली शिवपुरी है ना, ठंडा स्थान, छिंदवाड़ा, बड़वानी, टीकमगढ़, झाबुआ और खरगोन जिले में किया जाता है। इसके अलावा धार, रतलाम, बालाघाट, सिवनी तथा अलीराजपुर जिलों में भी मूंगफली का उत्पादन होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं। ये आपका गन्ना और मूंगफली यहाँ पर क्लियर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। मसाले की बात करें तो मसाले में सबसे प्रमुख मसाले हमारे यहाँ पर जो होने वाले वो लहसुन और धनिया है, है ना। मसाला उत्पादन में चौथा स्थान है, ठीक है। भारत विश्व का सबसे बड़ा मसाला उत्पादक, उपभोक्ता और निर्यातक देश है। कौन? भारत की बात की जा रही है। तंबाकू की बात करें तो निकोटिन अर्थात तंबाकू का उत्पादन रीवा पन्ना पठार की लाल पीली मिट्टी के अंदर होता है। रीवा में सर्वाधिक तंबाकू उत्पादन किया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा तंबाकू के बारे में कि सर्वाधिक उत्पादन तंबाकू का मध्य प्रदेश में स्पेसिफिकली कहाँ होता है? रीवा के अंदर होता है, ओके। चलिए अब शॉर्ट में थोड़ा सा अफीम और गांजा के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक खेती अफीम की होती है, ठीक है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक खेती की जाती है अफीम की। नीमच सबसे बड़ा उत्पादक जिला है, मंदसौर दूसरे स्थान पर है। कहीं कहीं बुक में आपको केवल मंदसौर या केवल नीमच ही दिखेगा, ठीक है। गांजा खंडवा जिले में अधिक होता है। स्पेसिफिक गांजा की बात करें तो खंडवा जिले में अधिकता से होता है। इसके रस से चरस बनती है, ठीक है। गांजा जो है कैनेबिस पौधे का उत्पाद है, कैनेबिस कैटेगरी में आती है। इस पौधे के पुष्प से गांजा बनता है और पत्तियों से भांग, मतलब पुष्प जो फूल है उससे गांजा बनेगा, पत्तियों से भांग का निर्माण होगा और तने से जो है चरस की प्राप्ति की जाती है। अफीम का प्रयोग औषधि में तो होता ही है और साथ ही इससे ब्राउन शुगर और हेरोइन भी बनती है, ठीक है, जो नशीले पदार्थ के अंदर आता है। अफीम का सर्वाधिक निर्यात जापान में किया जाता है और दूसरे नंबर पर अमेरिका के अंदर किया जाता है, ठीक है। तो ये अफीम और गांजा से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो गई, कुछ इस इन्फॉर्मेशन को अच्छे से ध्यान रखिएगा। जूट की बात कर लेते हैं। जूट एक रेशेदार पौधा है, ठीक है। इसकी खेती प्रदेश में सतना, रीवा, मंडला और डिंडोरी क्षेत्र में की जाती है। जूट आधारित उद्योग मुख्यतः इसके उद्योग की यदि बात करें तो मंडला तथा डिंडोरी जिले में स्थित है। कौन से? जूट के उद्योग, ठीक है, ध्यान रखिएगा, रेशेदार पौधा है। एक और, और आता है मेस्टा करके। जूट के विकल्प के रूप में इस रेशेदार फसल का उत्पादन गुना, भिंड, अशोकनगर, रीवा, शिवपुरी में। जैसे आपने जूट का पौधा देखा होगा, है ना, इसी तरीके से एक मेस्टा भी होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मेस्टा भी होता है। ये भी जूट की तरह ही हम लोग बोल सकते हैं रेशेदार पौधा होता है, है ना, उसका एक सब्स्टिट्यूट हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। सनई की बात करें, सनई भी एक रेशेदार पौधा है जो मध्य पूर्वी जिलों में मुख्य रूप से निमाड़ क्षेत्र में मुख्य रूप से मालवा क्षेत्र में, राइट, जो मध्य पूर्वी क्षेत्रों में पाया जाता है मुख्य रूप से, और निमाड़ क्षेत्र में मामूली क्षेत्र में उत्पादित होता है। ठीक है, तो ये सनई की बात होगी, रेशेदार पौधा है, मध्य पूर्वी जिलों में मुख्य रूप से पाया जाता है और निमाड़ क्षेत्र में ये थोड़ा बहुत उगाया जाता है। ओके, तो ये सनई की बात हम लोगों ने यहाँ पर कर ली। ओके, तो ये कुछ फसल के बारे में आज हम लोगों ने डिस्कस किया है। सेशन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर WhatsApp GROUP में आप ऐड नहीं है तो ज़रूर से ऐड हो जाइए 8770803840 पर। ठीक है, इस नंबर से आप जुड़ जाइएगा ताकि आपको रेगुलर वीडियोस के नोटिफिकेशन और इम्पोर्टेंट अपडेट यहाँ पर मिलती रहे। सेशन को ओवर करेंगे। Thanks for watching.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए GLOBAL WORLD ACADEMY को और करें अब टेट व्यापम का सपना साकार। Download the app now. कोई भी।